हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं NYKAA से रिलेटेड। NYKAA एक बेहतरीन बड़ी कंपनी है जिसका कुछ टाइम पहले आईपीओ भी आया था और अच्छे खासे पैसे बने भी थे। और उसके बाद अगर हम देखें तो शेयर में एक अच्छी खासी करेक्शन भी होती हुई नजर आई। अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो आपको दिखाई देगा शेयर में एक मुफ्त गिरावट भी होती हुई नजर आई थी। शेयर कहाँ पर ये चार सौ इकतीस रुपये, अभी तो अभी क्या है यहाँ पर बोनस या स्प्लिट दिया है, आगे देखेंगे इसमें। उसके बाद शेयर में गिरावट होती हुई नजर आई। क्या अभी लेना चाहिए, क्या यहाँ पर पैसे बनेगा, क्या यहाँ पर बेचना चाहिए, उस सब चीज़ों से रिलेटेड हम यहाँ पर बातें करने वाले हैं। तो लास्ट तक वीडियो में बने रहिएगा ताकि एक आइडिया लगा नजर आए, चीज़ें आपको पता चलती हुई नजर आए कि हमें खरीदना है, बेचना है, क्या हम यहाँ पर कर सकते हैं, कब खरीदने का लेवल हो गए, वो सब चीज़ से रिलेटेड हम लास्ट में वीडियो में बात करने वाले हैं। तो वीडियो में बढ़ेंगे इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि I am Smallcap Investor हमारे चैनल का नाम है, क्योंकि हम स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड बातें करते हैं एज वेल एज सिखाने का भी काम करते हैं। तो बीच में ऐसे NYKAA और टीसीएस इन्फोसिस भी ले लेते हैं ताकि चीज़ें समझ में आए। ठीक है, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन देते नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को यहाँ पर सीखना है। सीखने के लिए वीडियोस को देखिए, एक एक करके लगातार देखिए, रिपीट करके देखिए, पुरानी देखिए, नई देखिए, प्लेलिस्ट को गो थ्रू करें तो यहाँ पर सीखने का मौका मिलेगा। और अगर बारीकियाँ सीखनी है, ए टू जी बारीकियाँ सीखनी है, तो यहाँ पर आपके लिए कोर्स डिजाइन कर रखा है। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। Basics to advance technical research, fundamental, कैसे लेना है, कब लेना है, कब बेचना है, वो पूरा एक idea, risk reward ratio, risk management, ठीक है, आपको समझ में आएगा। बीस हजार रुपये का कोर्स है, ठीक है, one to one classes, three months की hand holding, strategy use in stock market, online notes, सारे क्वेश्चंस के आंसर्स एज वेल एज चीज़ें काफ़ी बेहतरीन है। इसके कोर्स को करने के बाद दुनिया की किसी मार्केट में जाके काम करिएगा, पैसा बनेगा। और ये फीस पच्चीस हज़ार होने वाली है एक जनवरी दो हज़ार चौबीस से, ठीक है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं, कोर्स की डिटेल ले सकते हैं और अगर किसी को साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे आप कांटेक्ट कर सकते हो, बात कर सकते हो। बात करने का कोई पैसा नहीं है, सिंपली आपको आपकी और हमारी अंडरस्टैंडिंग बैठेगी तो हम आगे यहाँ पर काम कर सकते हैं, अदरवाइज कोई इशू नहीं है, डिटेल्स लेने में कोई नहीं आता। अब बात करते हैं FSN E Commerce Venture Limited, जिसे हम NYKAA के नाम से भी जानते हैं। <clears throat> फीमेल्स तो ऑब्वियसली जानती ही होंगी और आप लोग स्टॉक मार्केट में भी काम करते हो और एड्स वगैरह भी देखते हो तो आप लोग भी कहीं ना कहीं जानते होंगे। फीमेल्स की बात मैंने क्यों करी, क्योंकि हम यहाँ पर बात करें तो ये जो प्रोडक्ट्स बनाती है कहीं ना कहीं विमेन विमेन से रिलेटेड डोमिनेटेड प्रोडक्ट इनके बनते हुए नजर आते हैं, जैसे कि मैं जानता हूँ, ठीक है, मैं गलत भी हो सकता हूँ, बट आज मैं यहाँ पर वेबसाइट पे विजिट कर रहा था तो मुझे पता है ये शूज़ भी बेच रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए FSN E Commerce Venture Limited, popular known as Nykaa, okay, यहाँ पर content led lifestyle retail experience to consumer, the company has a diversified portfolio है, जहाँ पर ये beauty, personal care as well as fashion product including own branded product manufactured. तो यहाँ पर ये फैशन से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट है, पर्सनल केयर से रिलेटेड प्रोडक्ट्स है, खुद के ब्रांड्स भी यहाँ पर ये लॉन्च कर चुके हैं। तो आप क्या कर सकते हो, आप इनकी वेबसाइट पर जाइए, ठीक है, वेबसाइट पर जाके एक बार देख लीजिए, आपको एक पूरा आइडिया लगेगा। देखो मेकअप से रिलेटेड जितने भी प्रोडक्ट्स होते हैं वो, स्किन केयर से रिलेटेड, हेयर से रिलेटेड, अप्लायंसेज से रिलेटेड, बाथ एंड बॉडी से रिलेटेड हर एक कंपनीज के प्रोडक्ट्स यहाँ पर मिलते हुए नजर आएंगे। Natural products, mom and baby, health and wellness, man, okay, fragrances, popups, तो यहाँ पर मोस्टली सारे प्रोडक्ट्स आपको मिलते हुए नजर आएंगे। एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करें, ठीक है, काफ़ी बेहतरीन इन्होंने वेबसाइट बना रखी है, ठीक है, हर तरीके के प्रोडक्ट्स यहाँ पर ये बेचते हैं। तो एक बात करें, हर चीज तरीके के प्रोडक्ट्स यहाँ पर मिलते हुए नजर आ रहे हैं, तो एक बार जाके देख लीजिए, देखने में कोई बुराई नहीं है, एक आइडिया लगता हुआ नजर आता है जब आप शेयर को खरीद रहे हो, बेच रहे हो। तो मार्केट कैप की बात करें, कहाँ एक लाख करोड़ रुपए के आसपास ये शेयर आता हुआ दिखाई दिया था जब आया था। आज इसकी मार्क उस time market cap one lakh crore rupees थी, आज 48 करोड़ रुपए, 48,000 करोड़ रुपीस के अराउंड रह गई है। तो यही होता हुआ नजर आता है। बट इतना गिरने के बाद भी शेयर को अगर हम ऑलमोस्ट देखें, ठीक है ना, तो लगभग लगभग अगर मैं इसके बॉटम को पकड़ूं 73% और अभी भी लगभग 60% के आसपास गिरा हुआ है। बट फिर भी पी की बात करें चौबीस सौ बानवे का यहाँ पर पी है, इंडस्ट्री का भी 47 का है, तो it is so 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 expensive. तो यहाँ पर जब मैंने सौ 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 लगा दिया है तो इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं इतना ज़्यादा महंगा शेयर हो चुका है कि आपको यहाँ पर अगर खरीद भी रहे हो तो आपको सौ बार सोचना चाहिए। एज वेल एज पी के बेस पे कभी काम नहीं करते, मैं बताता हूँ, बट कंपनी अगर परफॉर्म करेगी तो पी वगैरह कोई मतलब नहीं रहता, इस चीज़ को भी याद रखिए। आर ओ सी आर ओ ई की इसमें है नहीं, ठीक है, तो इसे दूर रखिएगा। 69% का यहाँ पर डेट है, कोई प्लेजिंग नहीं है। 187 करोड़ रुपीस पे इसका 52 वीक हाई लगाया था, 171 पे ये चल रहा है। ऑल टाइम हाई की बात करें तो लगभग चार सौ सत्ताईस रुपये बीच में इसने इन्होंने बोनस या स्प्लिट दिया था, बोनस दिया था फाइव रेशो वन का। तो अगर हम बात करें उस हिसाब से तो आपको पता चलेगा कि लगभग लगभग ये शेयर इक्कीस सौ रुपये का हुआ करता था। और आज के हिसाब से भी देखें तो आप इसे फोर से फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपको समझ में आ जाएगा उस लेवल पे ये शेयर यहाँ पर अभी चल रहा है बोनस के हिसाब से भी, ठीक है। तो बोनस यहाँ पर कंपनी ने इशू किया। अब बात करते हैं कंपनी के आ, और चीज़ों से रिलेटेड, तो आपको समझ में आएगा मैक्सिमम चार्ट पैटर्न जब से शेयर आया है गिरा ही है, ठीक है। तो क्या स्टेजेस चल रही है, क्या चल रहा है, वो हम आगे बात करेंगे। <clears throat> क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए रिजल्ट देखिए, कंपनी के रिजल्ट आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा कि कंपनी लगातार अच्छा परफॉर्म कर रही है और हाईएस्ट एवर सेल्स पे बैठी हुई है। 1500 करोड़ की सेल्स है जो कि अच्छी सेल्स है, एक्सपेंसेस भी साथ में हो रहे हैं। बट पॉजिटिव बात क्या दिखाई देती है, जहां पर दूसरे शेयर को देखोगे आप तो वहां पर नेगेटिव परफॉर्मेंस है, बट यहाँ पर कभी नेगेटिव परफॉर्मेंस नहीं रहा है, ठीक है। हाईएस्ट एवर अभी भी यहाँ पर ऑपरेटिंग प्रॉफिट दिखा रहा है 80 करोड़ रुपए का, जो कि क्वार्टरली ईयरली दोनों बेसिस पे अच्छा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करोगे हाईएस्ट एवर पिछले बारह क्वार्टर में ऑपरेटिंग प्रॉफिट हाईएस्ट एवर है। मार्जिन की बात करें, मार्जिन भी अगर आप क्वार्टरली ईयरली बेस पे देखोगे बढ़ता हुआ नजर आया, बट इतना मार्जिन कम है कि इसके पी को जस्टिफाई नहीं कर पा रहा है, तो इस चीज को थोड़ा सा आपको ध्यान में रखना है। आ, इसके बाद हम बात करें तो नेट प्रॉफिट की बात करोगे तो सात करोड़ रुपए के आसपास का नेट प्रॉफिट है, थोड़ा ही प्रॉफिट है बट कंपनी एटलीस्ट प्रॉफिट में है। तो एक लाख करोड़ रुपए पे लिस्ट होने वाली कंपनी इतना ही प्रॉफिट कर रही है, ये भी <laughs> आपको थोड़ा सा सोचना होगा। अगर रिलायंस की बात कर रहे हैं या हम टीसीएस की बात करते हैं तो या फिर किसी बैंक की बात करते हैं तो वो बिलियंस ऑफ डॉलर कमाते हैं, ठीक है। बिलियंस ऑफ डॉलर चलो हम इसे एक्सपेक्ट नहीं कर रहे, तो कम से कम यहाँ पर 200-500 करोड़ का प्रॉफिट तो एटलीस्ट शो होना चाहिए, ठीक है, ताकि हमें थोड़ा सा आ सके। जहाँ सात करोड़ का प्रॉफिट है, मार्केट कैप 48,000 करोड़ और एक लाख करोड़ पे लिस्ट हुई थी, तो कुछ जस्टिफाई नहीं है, तो इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। इसके अलावा यहाँ पर आप देखोगे ईयरली बेस पे, ईयरली बेस पे परफॉर्मेंस पाँच टेन टाइम्स होती हुई नजर आई है पिछले चार, चार साल में। जहाँ पर घाटा था वहाँ से प्रॉफिट में आई है, बट क्या प्रॉफिट जस्टिफाई है वो भी आपको देखना है, है ना। रिजर्व्स की बात करें तो रिजर्व्स यहाँ पर आप देखेंगे नंबर मेरे ख्याल से फर्स्ट बिलियनियर भी है इनकी, जो, आ, जो खुद से सेल्फ मेड बिलियनियर बनी है इंडिया में, ठीक है, फीमेल। तो रिजर्व्स की बात करें 1100 करोड़ के आसपास के रिजर्व्स है, डेट ना के बराबर है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट है, कैश की बात करें थोड़ा बहुत कैश भी पड़ा हुआ है, तो पॉजिटिव है बट उस तरीके का परफॉर्मेंस नहीं है, इस चीज़ को याद रखिएगा। प्रमोटर्स की बात करें 52% के प्रमोटर्स है, एफ आईज लगातार हिस्सेदारी कम कर रहे हैं, ध्यान दीजिएगा। डी आईज हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, ये एक अच्छी बात है। पब्लिक की बात करें, पब्लिक से हिस्सेदारी जा रही है और पब्लिक से हिस्सेदारी जाना अच्छी माना जाता है। और 23% के शेयर है, आ, उसमें से भी आप देखोगे तो लगभग लगभग पाँच छः परसेंट के शेयर यहाँ पर आ, किसी एच एच एन आईज ने ले रखे हैं। बाकी हम बात करें दूसरे लोगों के पास, ठीक है, रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है। और प्रमोटर्स खुद यहाँ पर धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा माल करके बेचते रहे हैं, लगातार बेच रहे हैं। इस चीज़ को याद रखिए, जिस दिन से लिस्ट हुई है कंपनी, किसी भी प्रमोटर ने एक शेयर नहीं खरीदा है। यहाँ पर आप देखोगे लगातार सारे के सारे प्रमोटर और प्रमोटर के जो आसपास के लोग हैं, ठीक है ना, वो यहाँ पर बेचते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस चीज को आपको क्या करना है, ध्यान रखना है। बट खरीदने वाले भी डी I I ही है, इस चीज को भी ध्यान में रखना है, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये सारे के सारे अलग अलग कंपनीज खरीद भी रही है, बेच भी रही है। तो फाइनेंशियल्स की बात करें, जिस जहाँ पर डी आईज खरीद रहे हैं तो कहीं ना कहीं सुकून मिलता है कि हाँ ठीक है, अच्छा नजर आता है, बट परफॉर्मेंस को देख के वो परफॉर्मेंस नजर नहीं आता क्योंकि पी बहुत हाई है, पहली बात। अब बात करते हैं टेक्निकल की। टेक्निकल क्या कह रहा है, कब यहाँ पर एंट्री बनानी चाहिए, उससे रिलेटेड बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am Smallcap Investor जो हमारा चैनल है, subscribe, like, comment, share, channel को सब्सक्राइब करें। आ, और इन नंबरों पर नोट करके यहाँ पर आप देख सकते हैं कोर्स के रिलेटेड, साथ में काम करने से रिलेटेड और बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, बार बार आपको बताया जा रहा है।
बात करें इस शेयर की तो देखिए स्टेज थ्री के बाद स्टेज फोर शुरू हुई, शेयर गिरता हुआ नजर आ रहा है और इसके बाद स्टेज वन चालू है। परफॉर्मेंस ठीक ठाक नहीं है, ठीक है, मैं नहीं कहूँगा ठीक ठाक है और ना ही मैं ये कहूँगा कि उस तरीके का इसकी मार्केट वैल्यू को जस्टिफाई कर पा रहा है। तो थोड़ा सा उस चीज़ को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। ओवर वैल्यूड अभी भी नजर आता है, ठीक है। ये शेयर और ज़्यादा गिरेगा तब जाके यहाँ से फिफ्टी परसेंट और गिरेगा ना, तब जाके शायद कहीं ना कहीं ये ऐसे वैल्यू पे आए कि जहाँ पर आप एक बार सोच सकते हो। बट मार्केट ऐसे नहीं चलती, मार्केट अलग दिशा में चलती है और आपको नज़र कुछ और आएगा और मार्केट अलग कुछ करती हुई नजर आएगी। तो क्या यहाँ पर ले लेना चाहिए, क्या यहाँ पर बेच देना चाहिए, उससे रिलेटेड हम बातें करेंगे। सबसे पहली बात, आ, किसी को अगर बाइंग करने के बारे में कोई सोच रहा है तो 170 180 के ऊपर चले तो आप ले सकते हैं, बट एक स्टॉप लॉस का फॉलो करिएगा। कितने रुपए, दो चार रुपए का स्टॉप लॉस उसके बाद रखिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा, उनसे पूछिएगा। और यहाँ पर अभी चीजें नीचे आ रही है, ओके, लॉन्ग टर्म का विजन बिल्कुल मत बनाइएगा, अदरवाइज कभी लॉन्ग टर्म तक पहुंच ही नहीं पाओ इस शेयर में, ठीक है। और जब ये नीचे ऊपर जाए तभी यहाँ पर बाई करिए, कुछ है नहीं इस शेयर में बताने लायक, ठीक है। टेक्निकल बताने यहाँ से जा सकता है शेयर, यहाँ से आ, इस लेवल तक ये शेयर जा सकता है, कोई परेशानी नहीं है, बट उसके लिए फाइनेंशियल्स का सपोर्ट होना बहुत जरूरी है। डीआईएस खरीद रहे हैं वो थोड़ा सा अच्छी बात है, ठीक है, बट थोड़ा सा ध्यान रखिएगा जब भी खरीदो एक स्टॉप लॉस के साथ खरीदना, क्योंकि बेचने वाले बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, जो यहाँ पर बेच के निकल सकते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पैसे बन चुके हैं आईपीओ में, उन्होंने बहुत एक लाख करोड़ से जहाँ अड़तालीस करोड़ पे, एक लाख करोड़ से अड़तालीस लाख पे, अड़तालीस हजार करोड़ की मार्केट कैप पे ले आए हैं, तो उनके पैसे अभी भी बने हुए हैं, ठीक है। लॉक इन पीरियड्स वगैरह एक एक करके धीरे धीरे खुलेंगे, एक साल का, दो साल का, तीन साल का, वो बेचते हुए नजर आ सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा। अगर यहाँ से निकलता है, टारगेट की बात करें 224, उसके बाद 317 और ये जा सकता है यहाँ तक, but it will take time. और दूसरी बात, थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, रिजल्ट पे ध्यान रखिएगा, कंपनी के रिजल्ट क्या पेश कर रही है उसके हिसाब से देखिएगा। अगर कभी लॉस भी हो रहा हो, ठीक है, और आपने एंट्री ले रही हो तो उस अपने एडवाइजर से पूछ के, ठीक है ना, ध्यान रख से फिर काम करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है। तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। मैं होता तो मैं इस शेयर को छूना ही नहीं चाहता, तो बस वीडियो बना दिया जस्ट फॉर, काफ़ी लोगों के पास ये शेयर है, ठीक है, इसलिए अदरवाइज कोई सेंस नहीं बनता। Thank you so much, God bless.